Hello guys, welcome to my channel Basic Linguistics. So today's topic is clipping. हमारा आज का टॉपिक है Clipping, जिसके बारे में आज हम पूरे डिस्कस करेंगे। Clipping और shortening is the word formation process which refers to the reduction of a word to one of its part. अब हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। देखो, हमने यहाँ पे नाम क्या दिया है Clipping को, Clipping और शॉर्टनिंग। शॉर्टनिंग मतलब शॉर्ट होना, छोटा होना, है ना। तो Clipping या शॉर्टनिंग क्या है, एक वर्ड फॉर्मेशन प्रोसेस है। मतलब इससे भी हम वर्ड को फॉर्म करते हैं या दूसरे तरीके से एक नया वर्ड बनाते हैं, है ना। तो वर्ड फॉर्मेशन प्रोसेस है which refers to, uh, which refers to, uh, the reduction of a word to one of its part. तो उसी के मतलब इसमें क्या करते हैं हम, जो वर्ड रहता है उसको रिड्यूस कर देते हैं, मतलब थोड़ा छोटा करके उसके बाद हम एक नया वर्ड को, अ, बोलते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल इसमें आप देख सकते हैं, बहुत नॉर्मल से एग्जाम्पल हमने लिए हैं जिसको देखकर आप तुरंत समझ सकते हैं। देखो, गैस, हमेशा हम क्या कहते हैं, गैस, गैस का यूज़ करते हैं, राइट। और जबकि उसका फुल वर्ड क्या होता है, गैसोलीन। तो गैसोलीन को हमने गैस को अलग कर लिया और जो ओ एल आई एन ई ये सबको हमने कट करके अलग कर दिया, रिड्यूस कर दिया और उसको हमने सिर्फ गैस के फॉर्म में यूज़ करने लगते हैं। ऐसे ही और वर्ड हैं, जैसे टेक्नोलॉजी को हम सिर्फ टेक वर्ड यूज, यूज़ करते हैं ना। तो ऐसे ही बहुत सारे, आ, हम Clipping में समझेंगे। तो Clipping, आ, आप लोग इतना तो समझ में आ गया होगा, है ना, कि कोई भी वर्ड है, कोई बड़ा वर्ड है, तो उसको हम अपने, आ, बोलने के अनुसार बहुत सारी चीज़ों को हम रिड्यूस करके और छोटा करके बोलते हैं। तो जैसे गैसोलीन का गैस हो गया, टेक्नोलॉजी का टेक हो गया। उसके बाद हम देखेंगे कुछ टाइप्स हैं इसके। तो टाइप्स ऑफ Clipping, पहला टाइप है बैक Clipping। क्या बोलते हैं इसको, बैक Clipping, या इसी को हम कहते हैं अप-, एपोकोपेशन, ठीक है, बैक Clipping या एपोकोपेशन। तो ये होता क्या है इसके बारे में जानेंगे। अब देखो, Clipping तो हम समझ गए, मतलब उसको कट करके छोटा कर देना है। तो Clipping, अब बैक Clipping, बैक Clipping मतलब जिसमें हम पीछे के फाइनल, फाइनल जो फाइनल पॉइंट है, लास्ट वाले पॉइंट है, उनको क्लिप करेंगे, मतलब क-, कट करेंगे। देखो, in back clipping the initial part of the word is retained and the final part is deleted. क्या करते हैं इसमें, इनिशियल पार्ट, इनिशियल पार्ट मतलब शुरू का पार्ट को हम रिटेन करते हैं, मतलब लेते हैं, और फाइनल पार्ट को डिलीट करते हैं। This is the most common type of compounding. ये, अ, तो यहाँ पे, अ, देखते हैं जैसे एडवर्टाइजमेंट, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट एक वर्ड है, इसमें हमने पूरा इधर का, अ, रिड्यूस कर दिया है, डिलीट कर दिया। हम क्या सिर्फ, अ, यूज़ करते हैं, ऐड। हमेशा आप देखेंगे हम बोलते हैं ना ऐड दिखा रहा है, किसी चीज़ का ऐड आया है, या आप फ़ोन कभी भी यूज़ करते हैं तो उसमें भी आ जाता है ना ऐड। तो कभी हम वो, जबकि एडवर्टाइजमेंट होता पर कभी हम एडवर्टाइजमेंट पूरा नहीं बोलने जाते, ऐड बोल देते हैं ना। तो इसमें क्या किया हमने, बैक साइड को, जो पीछे साइड है उसको डिलीट किया है पूरा, इसको यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर ये पूरा डिलीट कर दिया है। तो ये था बैक Clipping. दूसरा एग्जाम्पल इसमें देख सकते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है केबल ग्राम। केबल ग्राम को सिर्फ हम केबल बोलते हैं, पूरा ये पार्ट डिलीट करते हैं। एग्जामिनेशन को हम बोलते हैं आज हम, हमारा एग्जाम है, ओनली एग्जाम हम यूज़ करते हैं, तो इसमें भी हम एग्जामिनेशन ये पूरा इसको डिलीट किया हुआ है हमने। मैथ्स, मैथमेटिक्स को हम कभी भी पूरा वर्ड नहीं यूज़ करते, हम हमेशा बोलते हैं मैथ्स, तो ये भी पीछे का ये पार्ट डिलीट होता है। तो जिसमें पीछे का पार्ट डिलीट होगा, जो फाइनल पोजीशन के पार्ट्स जो डिलीट होंगे उसको हम बोले, बोलेंगे बैक Clipping. अब आते हैं सेकेंड नंबर के टाइप पे, जो कि है हमारा fore clipping. Fore clipping क्या होता है? Fore clipping refers to a phenomenon in which the initial part of the word is deleted and the final part is retained. इसमें जस्ट अपोजिट है जो हमने बैक Clipping में पढ़ा ना, बैक में क्या करते थे, इनिशियल पार्ट को लेते थे और फाइनल पार्ट को डिलीट करते थे। Fore clipping में क्या करेंगे, हम इनिशियल पार्ट को डिलीट करते हैं और फाइनल पार्ट को रिटेन करते हैं। इनिशियल शुरू के चीज़ों को हम डिलीट कर देंगे और लास्ट वाले पार्ट को हम ले लेते हैं। तो ऐसे कैसे, कौन से एग्जाम्पल्स हैं, तो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। जैसे इसमें है टेलीफोन। टेलीफोन में हमने ये टेली को डिलीट किया, क्या हम यूज़ करते हैं, सिर्फ फ़ोन यूज़ करते हैं, है ना। तो ये शुरू के पार्ट को डिलीट किया है ना, तो इसको Fore Clipping करते हैं। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में वर्सिटी बस यूज़ करते हैं कई लोग, तो यूनी को डिलीट किए हैं। एलिगेटर, एलिगेटर में एली को डिलीट करते हैं, सिर्फ गेटर, गेटर वर्ड को यूज़ करते हैं। तो ये है Fore Clipping. अब आता है middle Clipping. तो नाम से ही समझ में आ रहा है, middle Clipping मतलब बीच के किसी पार्ट को डिलीट किया गया होगा, शुरू और लास्ट के पार्ट को रिटेन किया गया होगा। तो देखो इसमें दिया भी है, in middle clipping the middle part of the word is retained. Okay, so ये नहीं ना, इसमें middle Clipping में क्या है, मिडिल के पार्ट को हम लेते हैं, शुरू और लास्ट की डिलीट, डिलीट कर देते हैं। तो इसमें देखो एग्जाम्पल है हमारा फ्लू, फ्लू, फ्लू बोलते हैं ना उसको, फ्लू हो गया। तो ये काहे का है, इसका फुल फॉर्म होता है इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा में देखो हमने इसमें इन को डिलीट किया है, इधर एंजा को भी डिलीट किया है, क्या सिर्फ लिया है हमने, फ्लू लिया है। तो सिर्फ बीच के पार्ट को लेते हैं, बाकी को डिलीट करते हैं। तो ये है middle Clipping. नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, अ, complex clipping. Complex clipping, uh, clipped formed, uh, forms are also used in compounds. कुछ क्लिप्ड फॉर्म क्या होते हैं, कंपाउंडिंग में भी यूज आते हैं। Most often one part of the original compound remains intact. इसमें देख लेते हैं, जैसे इसमें भी सेम है, केबल ग्राम हो गया, केबल, केबल और टेलीग्राम को मिलाकर केबल ग्राम बनाया जाता है। हाँ, केबल और टेलीग्राम ये तो पूरे दो पूरे कंप्लीट है ना वर्ड, केबल भी और टेलीग्राम भी, बट इसको दोनों को मिलाकर टे-, केबल ग्राम बना दिया गया। ऑप्टिकल आर्ट, इसमें ऑप्ट आर्ट बस बोला जाता है, और ऑर्गेनाइजेशन मैन में ऑर्ग मैन बस बोला गया है। तो ये था जो complex, complex clipping के बारे में। तो ये सारे Clipping के एग्जाम्पल्स हैं। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। सो, ये आ, ये था Clipping के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो प्लीज़ आप आ, हमारे चैनल पे हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल के जितने भी वीडियोस हम अपडेट करते रहते हैं उनके साथ आप बने रहिए, देखते रहिए। और प्लीज़ अगर आप लोग को ये चैनल अच्छा लगता है, वीडियोस पसंद आते हैं तो अपने फ्रेंड से इसको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट भी ज़रूर करिए अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी डाउट होता है तो। Thank you so much guys.